नमस्कार दोस्तों, Jassi Tech में आप सबका हार्दिक स्वागत है। सबसे पहले तो 1120 बैंक निफ्टी स्ट्रेटजी जो है उसको इतना प्यार देने के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत लोगों की डिमांड थी कि जसबीर भाई हमको स्ट्रेटजी finnifty पर भी दे दो, expiry day strategy for fin nifty. तो आज मैं वही आप लोगों के समक्ष पेश करने वाला हूं, finnifty की zero hero expiry day strategy. आइए देखते हैं कि क्या है ये स्ट्रेटजी, finnifty expiry वाली zero hero strategy. दोस्तों अब बात करेंगे कि ये किस तरह से चलती है। सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि इस zero hero strategy का टाइमिंग क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट ये कब करनी है। 9:20 AM से 9:25 AM तक, यानी 9:20 से लेकर केवल 9:25 तक का समय है इसका करने का। उसके बाद या उससे पहले करने की जरूरत है ही नहीं। वैसे भी आप लोगों को मालूम है कि आप लोग तो मार्केट खुलते ही कूद पड़ते हो मार्केट में। तो अब क्या है ये स्ट्रेटजी, समय पता चल गया, इसके बाद आगे बढ़ते हैं। ये स्ट्रेटजी की कुछ एक कंडीशन है। वो क्या कंडीशन है? एक टिपिकल कंडीशन है कि ये स्ट्रेटजी सिर्फ तभी काम करेगी जब एक फ्लैटिश ओपनिंग हो या कोई छोटा सा या छोटा सा गैप अप या छोटा सा गैप डाउन हो। जब भी कोई बड़ा गैप अप हो या बड़ा गैप डाउन हो तब ये स्ट्रेटजी काम नहीं करेगी। तो कहीं ऐसा ना हो कि बहुत बड़ा गैप अप आप देखें और स्ट्रेटजी को उसमें काम करने पे लगाएं, उसमें आपको दिक्कत हो सकती है। बाद में मत कहिएगा जसबीर भाई दिक्कत आ गई, रिजल्ट अच्छे नहीं हैं। चलिए देखते हैं। देखिए ये स्ट्रेटजी क्या है, एक स्ट्रैंगल स्ट्रेटजी। अब ये स्ट्रैंगल स्ट्रेटजी क्या होती है? स्ट्रैंगल में हम लोग एक पुट लेते हैं और एक कॉल लेते हैं, लेकिन पुट और कॉल दोनों ही अलग-अलग स्ट्राइक प्राइसेस के लेते हैं, दोनों डिफरेंट स्ट्राइक प्राइसेस के कॉल और पुट लेते हैं इस स्ट्रेटजी में। अब जब हम पुट और कॉल लेंगे तो कौन से वाले लेंगे, आइए वो भी देखते हैं। अब सबसे पहले तो आपने देखा कि 9:20 से 9:25 तक की स्ट्रेटजी ली जाती है और हमको अब एक कॉल और एक पुट लेनी है। जब हम कॉल और पुट लेंगे तो हम ये देखेंगे, वो कॉल लेंगे जिसका प्रीमियम 13 रुपए हो और वही पुट लेंगे जिसका प्रीमियम तेरह, बारह, तेरह रुपए के आसपास हो। मतलब बेसिक का आइडिया इज 12 टू 14 रुपीस का एक एवरेज जो है कॉल का, और वही प्रीमियम पुट का भी लेना सही रहेगा। अब आप कहेंगे कि इससे क्या लाभ होगा, उस पर भी चर्चा करेंगे। सबसे पहले देखेंगे कि स्ट्रैटेजी की कॉस्ट क्या है। दोस्तों अगर हम एक लॉट कॉल का और एक लॉट पुट का लेते हैं तो कॉल भी हमको लगभग पाँच सौ, सवा पाँच सौ की पड़ती है। यहाँ पर इस केस में 13 रुपीज को लिया गया है मैंने, तो 13 रुपीज से एक लॉट चालीस रुपए का, चालीस का लॉट है, तो 520 रुपए की कॉल और 520 रुपए की पुट। तो अगर इस आइडियल सिचुएशन को देखें तो in an ideal situation 1040 rupees की ये स्ट्रेटजी की कॉस्ट बैठती है। अब समझने की बात यह है कि ठीक है, तेरह रुपए की कॉल और तेरह रुपए की पुट ले ली। सबसे पहले तो मुझको एसएल जानना है साहब, एसएल क्या होगा? एसएल होगा पांच रुपए और टारगेट होगा फोर्टी रुपीज। चांसेस ये हैं कि एक इसमें एसएल हिट होगा और दूसरी टारगेट हिट होगा। एक चालीस रुपए तक का टारगेट आने के उसके पूरे पूरे आसार रहते हैं और वो भी जल्द ही आ जाता है। कई बार ऐसा भी हो सकता है कि मार्केट बहुत छोटी सी रेंज में आए, लेकिन उस केस में भी हम दोनों तरफ का एसएल ही हिट करवाएंगे, इससे ज्यादा कुछ और नहीं। वैसे भी आपको पता है हमारी कॉस्ट क्या है स्ट्रेटेजी की, एक हजार चालीस, वन थाउजेंड फोर्टी रुपीज की कॉस्ट है। अब आप आगे कहेंगे कि साहब ये अगर स्ट्रेटजी एक्सपेक्टेड रिटर्न्स दे, एक्सपेक्टेड लाइंस पर चल पड़े, जिसके बहुत अच्छे रिजल्ट्स आए हैं, पीछे मैंने बैक टेस्ट भी किया है और काफी दिन से इस पर कार्यरत भी हूं, तो आप ये देख लीजिए कि आप अगर चालीस रुपए का आपने टारगेट रखा है और एक तरफ पांच रुपए का एसएल रखा है, और अगर आइडियली यही कंडीशन रहती है, यही सिचुएशन रहती है, तो आपको एक हजार चालीस के ऊपर सोलह सौ रुपए तो एक साइड आपको ही दे जाएगी, चाहे वो कॉल चले चाहे पुट चले, जिधर फोर्टी स्ट्राइक किया वहां आपको सिक्सटीन हंड्रेड का एक टोटल बन जाएगा। और जो एसएल वाला प्रीमियम है वो भी अगर हिट होता है तो दो सौ वहां से मिल जाता है। तो आपको एक हजार चालीस की कैपिटल के बदले मिलता है अठारह सौ रुपए। वन जीरो फोर जीरो की कैपिटल थी, अब आपको मिल रहे हैं one thousand eight hundred rupees my dear friends. दोस्तों क्या इसमें चांस है कोई घाटे का, नुकसान का, लॉस का? दोस्तों ये याद रखिएगा कि सबसे पहले मैंने कुछ बात बोली थी कि स्ट्रेटजी बहुत बड़े गैप अप और बहुत बड़े गैप डाउन में शायद काम ना करे, करे करे ना करे ना करे, गैप अप बड़ा या बिग गैप डाउन में। और कोई भी स्ट्रेटजी होती है, हालांकि इस स्ट्रेटजी में chances of loss are very less, लेकिन प्रॉफिट कहीं पर भी कोई गारंटेड तो होता ही नहीं है, क्योंकि अगर मार्केट किसी बहुत छोटी सी रेंज में रह गई तो मार्केट आपका जो कैपिटल इन्फ्यूज्ड है, जैसे इस केस में हम एक एक लॉट को लेके चलते हैं तो एक हजार चालीस को आपके खत्म तो नहीं कर सकती, आप पांच पांच रुपए का आपका एसएल भी होगा तो पांच पांच रुपए वाला जो वही बचेगा। लॉस अगर हम एसएल नहीं भी लगाते हैं तो टू द एक्सटेंट है एक हजार चालीस रुपए का इस स्ट्रेटजी के हिसाब से वन थाउजेंड फोर्टी रुपीज। अब कुछ लोग कहेंगे कि साहब हम तो इस स्ट्रेटजी को देखेंगे, बिल्कुल देखिएगा, लेकिन कुछ समय इसको एक तो बैक टेस्ट कीजिए और दूसरी चीज अगर आप करते भी हैं finnifty के expiry पे तो सिंगल लॉट ट्रेड लेकर ही कीजिएगा। पहले कुछ टाइम टेस्ट कीजिए, उसके बाद इस पर एक्सपर्ट बन के कीजिएगा काम। अब कुछ चीजें याद रखने वाली हैं दोस्तों। एचडीएफसी बैंक और ICICI bank two biggest components हैं finnifty के। जब आप finnifty पे काम करते हैं आपको बनाकर रखनी होगी इन दोनों पर नजर, क्योंकि कुछ लोगों को लगता है कि नहीं साहब बैंक निफ्टी पर के ही ये दोनों दिग्गज हैं। माफ कीजिएगा दोस्तों, ये ना सिर्फ बैंक निफ्टी के बल्कि finnifty के और इवन निफ्टी के भी हैं दिग्गज। स्ट्रैटेजी जो अभी हमने दी है ये सिर्फ और सिर्फ expiry डे पे काम करेगी। यूजुअली expiry डे जो finnifty का आजकल होता है वो होता है मंगलवार को, लेकिन अगर मंगलवार की होती है छुट्टी तो वो सोमवार को भी पड़ सकता है। दोस्तों ये स्ट्रैटेजी गैप अप बहुत बड़ा हो या गैप डाउन बहुत बड़ा हो उसमें शायद ही काम करे, करे या ना करे। अगर मार्केट छोटी रेंज में रह जाती है तो आप कैपिटल लूज कर सकते हैं, इस चीज को रखिएगा ध्यान में। दोस्तों जो लॉस होगा उस केस में तो आपका to the extent of capital ही होगा। याद रखिएगा कि हम लोग सेबी रजिस्टर्ड नहीं हैं और जितने भी वीडियोस इस चैनल पर जो भी कंटेंट हमने अभी दिया है वो सिर्फ और सिर्फ किस चीज के लिए है, वो सिर्फ और सिर्फ एकेडमिक पर्पसेस के लिए ही है। बाय सेल की सलाह इसमें कोई नहीं है और बाय सेल की सलाह अगर आपको चाहिए भी तो भाई आपको पता है आपको क्या करना है, आपको अपने Financial advisor से करनी है बातचीत। दोस्तों प्लीज रिमेंबर कि हमने finnifty के अलावा बैंक निफ्टी पर भी एक स्ट्रैटेजी दे रखी है जो कि आपको एंड स्क्रीन पे मिल जाएगी। एक 1120 स्ट्रैटेजी है और एक अभी नया वीडियो भी आने वाला है अहमदाबाद वाली स्ट्रैटेजी जो कि हमने अहमदाबाद सेमिनार में डिस्कस की थी बैंक निफ्टी पर। प्लीज नोट, हम लोग अगर कोई सीखना चाहता है तो हम लोग सीखने और सिखाने का भी कार्य करते हैं। रात को साढ़े नौ बजे से बैचेस होते हैं, हर महीने में एक बैच लिया जाता है जिसकी अभी तक की फीस तो टेन थाउजेंड है एज ऑन अक्टूबर 2023, आगे बढ़ने के इसके आसार हैं। और अक्टूबर में जो बैच स्टार्ट कर रहे हैं वो हम कर रहे हैं टेंथ ऑफ अक्टूबर 2023 को। अगर कोई आना चाहे तो खुशी से आ सकता है। मंगलवार 10 अक्टूबर 2023 रात्रि में साढ़े नौ से बैच स्टार्ट होगा। Zoom एप्लीकेशन पर 11 डेज का बैच होगा जिसमें bank Nifty, Nifty, fin Nifty पर किस तरह से ट्रेडिंग की जाती है, किस तरह से स्ट्रेटजीज बनाई जाती हैं, वो सब चीज चर्चा होगी। साथ साथ ऑप्शन सेलिंग भी उसमें सिखाई जाती है।
तो अगर कोई आना चाहे तो खुशी से उसमें आ सकता है। My dear friends, please note कि एंड स्क्रीन पे मैंने बैंक निफ्टी expiry strategy भी डाली है, वो जरूर देखिएगा, उसका लाभ लीजिएगा। उम्मीद यही करता हूं स्ट्रेटजी आपको पसंद आई होगी। जो भी इसका आपका फीडबैक हो, जो भी इसका रिजल्टेंट निकले, कभी आप ट्राई करें, जरूरी नहीं है कि पॉजिटिव ही रिजल्ट्स आएंगे, जो भी फीडबैक हो जरूर कमेंट्स में लिखिएगा। अदरवाइज ऑल्सो उम्मीद यही कर रहा हूं कि लाइक तो आप कर ही चुके होंगे इस वीडियो को, लाइक किया है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। और दोस्तों अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना तो Jassi Tech को बनता है ना, जरूर कीजिएगा। शुक्रिया, नमस्कार and good luck for the finnifty expiry my dear friends. Bye bye.